हेलो फ्रेंड्स, आशा है कि CBSE term two की परीक्षा की तैयारी में लगे हुए क्लास टेन के स्टूडेंट्स अपनी तैयारी को अंतिम रूप देने में लग गए होंगे, क्योंकि अब अंतिम रूप देने का समय आ गया है। तैयारी में लगे छात्रों को तो यह मालूम हो ही गया है कि सीबीएसई ने डेट शीट जारी कर दिया है। साथ ही आपके टर्म वन के रिजल्ट को भी स्कूलों में भेज दिया गया है। अब आपके लिए और ज़्यादा सतर्क होने का समय आ गया है। अब समय आ गया है कि आप आज से ही, अभी से ही अपनी तैयारी को बोर्ड की परीक्षा के अनुरूप ले जाएं। मतलब टर्म टू के पैटर्न पर आधारित सेट प्रैक्टिस को करने का समय आ गया है। सेट प्रैक्टिस करने के दौरान में अगर बहुत ज़्यादा कठिनाई आ रही है तो घबराएं नहीं। जिन प्रश्नों में दिक्कत आ रही हैं उससे संबंधित चैप्टर्स या टॉपिक्स की कुछ बेसिक बातों को फिर से समझें। अभी समय है, अपने मित्रों की मदद से, किसी योग्य शिक्षक की मदद से, अपने पेरेंट्स की मदद से या तकनीकी का सहारा लेकर जैसे भी हो उन चैप्टर्स को, उन टॉपिक्स को आप अच्छी तरह से समझें, कॉन्सेप्ट पर ध्यान दें। टॉपिक्स की बेसिक समझ ज़रूरी है। बेसिक्स के लिए कुछ समय अपने रूटीन में भी फिक्स करें, साथ ही सेट प्रैक्टिस के लिए भी समय फिक्स करें। प्रयास करें कि क्वेश्चंस बोर्ड मॉडल पर हों तथा निर्धारित समय के अंदर उन्हें पूरा करने पर फोकस भी करें। उस बाद उत्तर की जांच स्वयं करें या किसी अनुभवी से मदद लें। ऐसा लगभग हर दो दिन पर करते रहें, मतलब एक दिन में या एक दिन के अंतराल पर कम से कम एक प्रैक्टिस सेट जरूर बनाएं। मैथ्स के कुछ महत्वपूर्ण चैप्टर्स को दोबारा बनाएं। किसी भी एक बुक को चुन लें, लेकिन उसमें क्वेश्चंस एनसीईआरटी पर आधारित होने चाहिए। वैसे आप लोग एनसीईआरटी की बुक को तो बना ही चुके होंगे। एनसीईआरटी में प्रैक्टिस के लिए कुछ कम प्रश्न हैं, इसलिए इसके अलावे प्रैक्टिस के लिहाज से दूसरी बुक चुन सकते हैं। चैप्टर में कठिन लगने वाले प्रश्नों को दोहराएं या ऐसा भी कर सकते हैं कि अभी तक जिस चैप्टर में परेशानी आ रही हो उसे पहले ही तैयार करके अपनी कठिनाइयों को दूर कर लें, फिर उसे बार-बार दोहराएं। लेकिन ध्यान रहे कि चैप्टर में टॉपिक्स पर आपकी पकड़ तभी मजबूत होगी जब आप कॉन्सेप्ट समझेंगे। मतलब हर हाल में कॉन्सेप्ट पर फोकस हो। कॉन्सेप्ट पर फोकस रहेगी तो प्रश्नों के सॉल्व होने की संभावना बढ़ जाएगी। साथ ही प्रश्नों को बार-बार दोहराने से भी नए प्रश्नों को सॉल्व करने की संभावना बढ़ जाती है। प्रश्नों को सावधानी से पढ़ें, उसमें पूछे गए तथ्यों पर ध्यान दें, समझने का प्रयास करें कि क्या पूछा जा रहा है, तब प्लान करें कि इसे कैसे सॉल्व करें।
चैप्टर से रिलेटेड महत्वपूर्ण बिंदुओं को लिख कर अभ्यास कर लें। फॉर्मूला को चैप्टर वाइज कलेक्ट करके अच्छी लिखावट में लिख लें तथा किसी सुकून भरी जगह पर चिपका लें, जहां आप रिलैक्स महसूस करते हों, जहां आपकी ध्यान ज़्यादा बार जाती हो। सप्ताह में एक या दो दिन 10-10 मिनट का समय फार्मूला के मंथन पर दे दें। ध्यान रहे कि मीडियन या मोड के फार्मूला में कंफ्यूजन ज़्यादा होता है। कभी-कभी किसी सॉलिड के सरफेस एरिया या वॉल्यूम में भी कंफ्यूजन हो जाता है। साथ ही यह भी कंफ्यूजन हो जाता है कि यहाँ सरफेस एरिया का फॉर्मूला यूज करें या वॉल्यूम का। इन बातों को अच्छी तरह से समझ लें। कंस्ट्रक्शन में भी नियमित समय दें। एपी में कहाँ एन निकालनी है, कहाँ एन निकालनी है, यानी कौन सा टर्म निकालना है, या कहाँ टर्म्स का सम निकालना है, या यानी एस एन निकालनी है, इसकी बेसिक समझ होनी चाहिए। इन बातों को पहले ही अच्छी तरह से समझ लें। क्वाड्रेटिक इक्वेशंस और हाइट एंड डिस्टेंस में वर्ड प्रॉब्लम पर ज़्यादा ध्यान दें। सर्कल चैप्टर के थ्योरम को अच्छी तरह से समझते हुए प्रैक्टिस कर लें। ध्यान रहे, ज़्यादा से ज़्यादा प्रैक्टिस ही आपको अच्छा मार्क्स दिला सकता है। अगर आप अभी से भी अपनी तैयारी में जुट गए तो आपको अच्छा मार्क्स गेन होगा ही। कम से कम ढाई से तीन घंटे तक प्रतिदिन मैथ्स को दे दें। हाँ, अपनी ज़रूरत के हिसाब से इसे घटा या बढ़ा लें, इसे ज़्यादा भी कर सकते हैं, कम भी कर सकते हैं, लेकिन इतना ध्यान रखिएगा कि रूटीन में प्रतिदिन मैथ्स शामिल ज़रूर हो। घबराएं नहीं, मैथ्स के एक भी प्रॉब्लम को खुद से सॉल्व करने से मिलने वाला आनंद आपको आगे पढ़ने के लिए प्रेरित करेगा ही और आपकी पढ़ाई प्रतिदिन अच्छे स्तर पर पहुंचते जाएगी। ध्यान रहे, कोई भी टॉपिक छूटे नहीं। अभी समय है, प्रैक्टिस करें, सभी विषयों को संतुलित समय दें तथा कमज़ोर टॉपिक को पहले सुधारें। समय समय पर मैं आप सभी का उत्साहवर्धन करते रहने का प्रयास करूंगा। धन्यवाद।